कलकत्ता, जिसे आज कोलकाता कहा जाता है, भारत का एक ऐसा शहर है जहां आधुनिकता और परंपरा का अनूठा मेल देखने को मिलता है। यह शहर अपने समृद्ध इतिहास, साहित्य, कला और संस्कृति के लिए प्रसिद्ध है। लेकिन इस चकाचौंध के पीछे एक कड़वी सच्चाई भी छिपी हुई है, यहाँ के गरीब रिक्शा चलाने वालों की कठिन जिंदगी। इन लोगों की कहानियां शहर की सड़कों पर हर दिन लिखी जाती हैं, जहां मेहनत, संघर्ष और दर्द उनकी जिंदगी का हिस्सा बन गया है। ऐसी ही एक कहानी है रमेश की, जो एक गरीब रिक्शा चालक है। रमेश का जन्म बिहार के एक छोटे से गांव में हुआ था। गरीबी उसके परिवार की स्थायी साथी थी। उसके पिता एक खेतिहर मजदूर थे, जो दूसरों के खेतों में काम कर परिवार का पेट पालते थे। रमेश ने बचपन में ही गरीबी का असली मतलब समझ लिया था। पढ़ाई लिखाई की जगह उसे छोटी उम्र में ही खेतों में काम करना पड़ा। कभी कभी रमेश अपने पिता के साथ गांव के पास के शहर जाता, जहां उसने पहली बार रिक्शा देखा। वह नहीं जानता था कि एक दिन यही रिक्शा उसकी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगा। जब रमेश की उम्र बारह साल थी, उसके पिता का देहांत हो गया। घर की जिम्मेदारी उसकी माँ और उस पर आ गई। परिवार का पेट भरने के लिए उसे गांव छोड़कर कलकत्ता जाना पड़ा। रमेश के लिए कलकत्ता एक बिल्कुल नया और अजनबी शहर था। यहाँ आने के बाद उसने एक रिक्शा चालक के सहायक के रूप में काम शुरू किया। पहले पहल उसे यह काम मुश्किल लगा। शहर की व्यस्त सड़कों, ट्रैफिक और ग्राहकों की डांट फटकार ने उसे कई बार तोड़ने की कोशिश की, लेकिन पेट की आग ने उसे हार मानने नहीं दी। धीरे धीरे उसने खुद एक पुराना रिक्शा किराए पर लिया और उसे चलाना शुरू कर दिया। सुबह से रात तक वह सड़कों पर यात्रियों को उनके गंतव्य तक पहुंचाता। लेकिन यह काम जितना कठिन था, उससे कहीं ज्यादा था इसकी कमाई का अस्थिर होना। कभी एक दिन में ठीक ठाक पैसे मिल जाते, तो कभी पूरे दिन के बाद भी दो वक्त की रोटी का इंतजाम करना मुश्किल हो जाता। रमेश की दिनचर्या सुबह पाँच बजे शुरू होती। वह रिक्शा लेकर स्टेशन या बाजार के पास खड़ा हो जाता, जहां यात्रियों को ढोने की संभावना सबसे ज्यादा होती। बारिश हो या कड़क धूप, वह अपने रिक्शे पर सवारियों की तलाश में रहता। हर दिन के काम के बाद वह रिक्शा मालिक को किराया देता और जो बचता उससे घर का खर्च चलता। शहर के अमीर इलाकों से गुजरते समय रमेश अक्सर सोचता कि ऐसी जिंदगी भी होती है जहां लोगों को खाने पीने, रहने या कपड़ों की चिंता नहीं करनी पड़ती। लेकिन उसकी हकीकत बिल्कुल अलग थी। वह दिन रात मेहनत करने के बाद भी अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा या अपने परिवार को आरामदायक जिंदगी नहीं दे पा रहा था। रिक्शा चलाते समय रमेश को कई बार अपमान सहना पड़ता। कुछ लोग उसे इंसान की तरह नहीं, बल्कि मशीन की तरह देखते। उनके शब्दों में तिरस्कार और अभिमान छलकता।
कभी कभी तो यात्री उसकी मेहनत का सम्मान करने की बजाय किराया कम करने के लिए उससे झगड़ने लगते। सबसे बड़ी तकलीफ तब होती जब रमेश को यह एहसास होता कि उसकी मेहनत और इज्जत का कोई मोल नहीं है। वह अपने परिवार को बेहतर जिंदगी देने का सपना देखता, लेकिन उसे महसूस होता कि यह सपना शायद कभी पूरा नहीं होगा। रमेश की पत्नी और बच्चे गांव में रहते थे। वह उन्हें महीने में एक बार पैसे भेजता और साल में एक या दो बार उनसे मिलने जाता। अपनी बच्चों की मासूम बातें और पत्नी की शिकायतें सुनकर उसका दिल भर आता, लेकिन वह मजबूर था। कलकत्ता की सड़कों पर उसने अपने परिवार के लिए अपना खून पसीना बहाने का फैसला किया था। कई बार उसे लगता कि वह परिवार के साथ रहकर खेतों में मजदूरी ही कर लेता तो शायद जिंदगी थोड़ी सुकून भरी होती, लेकिन उसके अंदर के आत्मसम्मान ने उसे यह कदम नहीं उठाने दिया। वह अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर उनकी जिंदगी को अपने से बेहतर बनाना चाहता था। रिक्शा चलाने का काम जोखिम भरा होता है। एक बार रमेश एक तेज रफ्तार कार से टकरा गया। हादसे में उसकी टांग में गंभीर चोट आई। कई हफ्तों तक वह रिक्शा नहीं चला सका। इस दौरान उसकी बचत खत्म हो गई और उस पर कर्ज चढ़ गया। उसने जैसे तैसे अपनी टांग का इलाज कराया और फिर से काम पर लौट आया, लेकिन हर बार जब वह रिक्शा खींचता तो दर्द उसकी टांग में टीस मारता। रमेश की जिंदगी में रोशनी की एक किरण तब आई जब उसके बड़े बेटे ने दसवीं की परीक्षा पास की। बेटे ने अपने पिता का संघर्ष देखा था और पढ़ाई में खूब मेहनत की। रमेश ने कर्ज लेकर उसकी आगे की पढ़ाई का इंतजाम किया। वह चाहता था कि उसका बेटा पढ़ लिख कर एक अच्छी नौकरी करे और उनकी गरीबी का चक्र खत्म करे। रमेश की कहानी कलकत्ता के हजारों रिक्शा चालकों की कहानी है। उनकी जिंदगी में दर्द, अपमान और संघर्ष भरा है, लेकिन फिर भी वे हर दिन अपनी मेहनत से अपने परिवार के लिए एक बेहतर भविष्य की कोशिश करते हैं। रमेश का सपना है कि एक दिन उसके बच्चे उसकी तरह रिक्शा न चलाएं, बल्कि सम्मानजनक जिंदगी जिएं। उसके संघर्ष को देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि ऐसे गरीब रिक्शा चालक असली योद्धा हैं।